सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. Satguru mata Sudiksha ji महाराज की हम सब पर अपार कृपा हो रही है। हम सब सतगुरु माता जी का लख लख शुक्राना करते हैं। दासी सतगुरु माता जी का शुक्राना करते हुए दासी सतगुरु माता जी के आशीर्वाद से आप जी के चरणों में ये विचार रखने जा रही है। इन विचारों में हमें सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने समझाया है, प्रभु प्रेमी का मतलब यह नहीं है कि कौन कितने पाठ कर लेता है, कितनी यात्राएं कर लेता है, अल्लाह गॉड या ईश्वर के नाम के मन के कितनी बार बिना रुके फेर लेता है। ये भगत होने की पहचान नहीं है। प्रभु प्रेमी तो उसी को कहा जाएगा जो प्रभु के अस्तित्व में विश्वास रखेगा और इसके बंदों से प्यार करेगा, बिना उसकी जाति, मजहब, भाषा, वेशभूषा का ध्यान किए हुए। अगर कोई किसी जाति, मजहब, भाषा का ध्यान नहीं करेगा और सभी के साथ प्यार करेगा, वही सच्चा प्रभु प्रेमी होगा। संसार भक्ति के रंग को नहीं जानता, भगत ही जीवन में भक्ति की अहमियत जानते हैं। भक्तों की भावनाएं भक्ति के ऊपर ही आधारित होती हैं। वे भक्ति के रंग में रंग कर अपने जीवन को भक्ति मार्ग पर चलाते हैं। संसार में लोग रिद्धियों, सिद्धियों, शक्तियों को प्राप्त करने, हठ का सहारा लेने, किन्हीं विशेष लिबासों को पहनने, यात्राओं पर जाने, बाल बढ़ा लेने या बाल मुंडवा लेने जैसे शारीरिक सिलसिलों को ही भक्ति मान लेते हैं। भगत इस सत्य प्रभु निरंकार को जानकर इसकी भक्ति करते हैं। भक्ति प्रेम का नाम है, प्रेम में ही भक्ति हो पाती है। भगत जानते हैं कि जब तक प्रेम नहीं तब तक परमात्मा भी खुश नहीं होता। अगर भक्ति की सार ना जानी तो फिर दोनों जहानों की बाजी हारने वाले बन जाते हैं। फिर ना तो लोक सुखी होता है और ना ही परलोक सुहेला होता है। इसलिए सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने प्रेम को ही महत्व दिया है। आज सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी यही समझा रहे हैं कि हमने हर एक से प्यार करते चले जाना है। अगर हमारे दिलों में प्यार नहीं है तो फिर हम जीते जी मरे हुए के समान है। कहते हैं कि अगर हमारे मन में किसी के लिए प्यार नहीं है तो फिर हम मृतक हैं, हम मरे हुए के समान हैं।
प्रेम के भाव में विचरण करना ही भक्ति के रास्ते पर चलना होता है। ऐसा प्रेम का भाव जिस दिल में होता है वही वास्तविकता में प्रभु से सच्चा प्यार कर पाता है। मन मंदिर हो जाने का मतलब मन में सत्य का उजाला हो जाना, ज्ञान की लो का जग जाना और सुंदर भावनाओं का मन में स्थापित हो जाना है। सच्ची बंदगी वही कर पाते हैं जो खुद मंदिर बन जाते हैं, जो प्रभु को सही मायनों में अपने दिल में बसा लेते हैं। सच्चाई देखने के लिए रोशनी की ज़रूरत होती है। जब मन रोशन हो गया तब ही सही मायनों में एक असली जीवन हम जी पाते हैं। महापुरुषों के वचन हमेशा इसी ओर हमें समझाते हैं कि हे इंसान, जितनी जल्दी तू इस तरफ बढ़ जाएगा, इस परमपिता परमात्मा को जानकर भक्ति करेगा, उतनी जल्दी ही तू जीवन में ऊंचा उठता चला जाएगा और वातावरण को भी सुंदरता देता चला जाएगा। पुरातन समय में भी आत्मा का कल्याण या हृदय को ठंडक इसी सत्य का बोध प्राप्त होने के कारण मिलती रही है। इसी से नाता जोड़ने के कारण ही इस जीवन को ऊंचाइयां मिलती रही हैं। प्यार, नम्रता, विशालता, सहनशीलता की अहमियत तब भी थी और इसकी अहमियत आज भी है। इसलिए हमने इस निरंकार से नाता जोड़कर दिव्य गुणों से युक्त हो जाना है। दिव्य गुणों से युक्त होकर अपने इस जीवन को निखार देना है। यह ऊंचाइयाँ उन्हीं को मिलती हैं और उन्हीं को आज तक मिली हैं जिन्होंने वाकई ही इस निरंकार से अपना नाता जोड़ा है, इसी को अपने जीवन का आधार बनाया है, इसी के रंग में अपने मन को रंग लिया है और फिर जीवन समर्पित कर दिया उपकार के लिए, औरों का उद्धार करने के लिए, इस संसार में उजाला करने के लिए और भ्रमों और भ्रांतियों से छुटकारा देने के लिए। सारे बंधन ही सतगुरु ने काट दिए। इस निरंकार से मिलाकर सभी बंधनों से मुक्त कर दिया और मुक्ति दे दी। आप मुक्त मुक्त करे संसार, तिस जन को सदा नमस्कार। ऐसे सतगुरु सच्चे पातशाह को हम बार बार नमस्कार करते हैं, जिन्होंने हमें यह ब्रह्म ज्ञान देकर हमें यह मुक्ति का रास्ता दिखाया और हमें मुक्ति दी है। हमने सतगुरु के कहे अनुसार सेवा, सिमरन, सत्संग करते चले जाना है और सभी के साथ हमने प्यार करना है। कहते हैं जे प्रीत नहीं भगवंत मृतक कहिए नानका, जे प्रीत नहीं भगवंत। अगर हमारी इस भगवान से इस निरंकार सतगुरु से, इसकी बनाई हुई रचना से प्यार नहीं है तो फिर हम मृतक ही हैं। इसलिए हमने प्रभु प्रेमी बनना है। सतगुरु के कहे अनुसार हमने प्रभु की बनाई रचना से प्यार करते चले जाना है। ऐसे ही दासी एक सहनशीलता पर भी विचार पढ़ रही थी। कहते हैं कि महाराष्ट्र के अनेक संतों के जीवन की घटनाएं कितनी प्रेरणादायक हैं। महोत्सव मनाया जा रहा था। विट्ठल भगवान के विशाल मंदिर में दूर दूर से संत आते थे। सभी अहोभाव में डूबे हैं। वहाँ एक और पीछे संत तुकाराम जी सतगुरु का शुक्राना अदा कर रहे हैं कि हे विट्ठल भगवान, आपने सुंदर पत्नी दी, लेकिन स्वभाव झगड़ालू दिया। दिन रात जली कटी सुनाती है, इससे पत्नी से मेरा मोह भंग हो गया है। यदि पत्नी के प्रेम में पड़ जाता तो आपके चरणों में जुड़ नहीं पाता। बड़ी कृपा है सच्चे पातशाह आपकी, आपकी जय हो। दूसरी ओर नरसी भगत है, अपने आराध्य को धन्यवाद दे रहे हैं, शुक्राना कर रहे हैं कि हे सच्चे पातशाह, एक जिम्मेदारी थी पत्नी की, वह भी अब नहीं रही। अब तो पूरा समय आपके गुणगान में बीतता है। सच्चे पातशाह, बड़ी कृपा है आपकी, आपकी जय हो। भीड़ में कहीं संत ज्ञानेश्वर है, आंसुओं के प्रवाह के साथ प्रभु कृपा का बखान कर रहे हैं कि हे विट्ठल, आपने सुंदर पत्नी दी, तन से भी सुंदर, मन से भी सुंदर। कहती है आप सारा समय पूजा करो, प्रभु का गुणगान करो, बाकी सारी सेवा मैं करूंगी, इसी में मेरा सुख है। अब देखें तो संत तुकाराम जी विपरीत स्वभाव की पत्नी को, संत नरसी भगत पत्नी की कमी को और संत ज्ञानेश्वर पत्नी के समर्पण भाव को आराधना का सहारा बना लेते हैं। इसी में आनंद है। परिस्थितियां नहीं बदलती, स्वयं को ढालना होता है। सहनशील व्यक्ति हर दशा में प्रभु को धन्यवाद देता है। सब्र और प्रभु की इच्छा में रहना ही महापुरुषों का सबसे बड़ा श्रृंगार है। सहनशीलता में मिला दुख भी मूल्यवान है और सार्थक है, और अहंकार से मिला सुख दो कौड़ी का है। सहनशीलता जैसे दैवीय गुणों को धारण करके दिल से एक दूसरे का आदर सत्कार करते हुए जीवन व्यतीत करने में सभी प्राणियों का कल्याण है। sampuran avtar vani में शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज ने शब्द नंबर 28 में कहा है, सबर शांति ते समदृष्टि संत जना दा गहना ए, संत जना दा वड्डा जेवर पाणे अंदर रहना ए। संत हरि दे मित्तर मेरे, कोल सुबह ते शाम मेरे, कहे अवतार इन्हां संतां नूं लखां ही प्रणाम मेरे। यहाँ पर कितना सुंदर शहंशाह जी ने हमें समझाया है कि जिसके मन में समदृष्टि है, सब्र है, शांति है, सहनशीलता है, विशालता है, यही संतों महापुरुषों के आभूषण हैं। और कहते हैं कि जो संत महात्मा इस निरंकार के बाणे में रहते हैं, ऐसे संतों महात्माओं को मेरा हर समय प्रणाम है। कहे अवतार इन्हां संतानू लखां ही प्रणाम मेरे। इन संतों महापुरुषों को लाखों सलाम है। सहनशीलता कायरता नहीं है। कायर व्यक्ति डरपोक होता है, जबकि सहनशील व्यक्ति बड़ी हिम्मत से अपने धैर्य को बनाए रखता है। परिस्थिति कैसी भी हो, सहनशील व्यक्ति सब्र संतोष का जीवन जीता है। सहनशीलता के बारे में एक प्राचीन घटना भी याद आती है कि सिकंदर भारत से वापस लौट रहा था। वह एक फ़कीर से मिलने गया। संत तो सहनशीलता की मूर्ति होते हैं। उस फ़कीर ने सिकंदर को देखा और हंसने लगा। इस पर सिकंदर ने कहा, यह अपमान है मेरा, मैं सिकंदर महान हूँ, तुमने मेरा अभिवादन नहीं किया। फ़कीर ने कहा, सम्राट वह है जिसकी कोई इच्छा नहीं है, जिसकी सारी इच्छाएं खत्म हो गई हैं। मैं तो तुम्हें गरीब मानता हूँ। सिकंदर ने कहा, या तो तुम पागल हो गए हो या तुम्हारी मौत आ गई है। मैंने सारी दुनिया को जीत लिया है। फ़कीर ने कहा, अच्छा, अब ये बातें छोड़ो और यह बताओ, तुमने अपने आप को जीता या नहीं? नहीं ना, मेरे एक प्रश्न का उत्तर दो। सिकंदर, अगर कोई विशाल मरुस्थल हो, चारों ओर गर्म रेत हो, ऐसे में तुम अपने लाव लश्कर से बिछड़ जाओ, प्यास से तुम्हारे प्राण निकले जा रहे हों, चारों ओर आग बरसती हो, उस हालत में मेरे पास एक गिलास पानी है, तो उस समय एक गिलास पानी के लिए तुम अपने राज्य में से कितना दे सकोगे? सिकंदर ने थोड़ी देर सोचा और कहा, आधा राज्य दे दूंगा। फ़कीर ने कहा, आधे में मैं बेचने को राजी ना हूँगा, फिर क्या करोगे? फिर सिकंदर ने कहा कि मैं अपने प्राण बचा लूँगा, एक गिलास पानी के बदले पूरा राज्य दे दूंगा। फ़कीर हंस पड़ा और कहने लगा, एक गिलास पानी कुल जमा मूल्य है तेरे राज्य का, एक गिलास पानी ही तेरे राज्य का मूल्य है और अकड़ ऐसे रहा है जैसे कोई सम्राट हो। सिकंदर, ये राज्य तेरी प्यास न बुझा सकेगा।
सिकंदर महान फकीर के सामने निरुत्तर हो गया, कोई उत्तर नहीं दे पाया और हैरान हो गया कि वाकई में ही सब कुछ ये परमपिता परमात्मा को जानकर इसकी भक्ति करने में ही सुख है। ये जो धन दौलत माया है ये मैं किस लिए इकट्ठी कर रहा हूँ अगर ये मुझे कोई सुख नहीं दे सकते। इस तरह सिकंदर को उस फकीर की सारी बात समझ आ गई कि इस परमपिता परमात्मा की ही भक्ति करने से पार उतारा होता है। कहते हैं कि सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज ने भी कहा था, हम देखते हैं कि जब आंधी आती है तो ऊंचे से ऊंचे पेड़ भी धरती पर गिर जाते हैं, लेकिन जो नरम घास होती है वो धरती के साथ जुड़ी होती है। तूफान आंधी उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाते। अभिमानी पुरुष का अभिमान ही उसकी गिरावट का कारण बनता है, जबकि सहनशील नम्र व्यक्ति हमेशा निरंकार सतगुरु की कृपा का पात्र बना रहता है। विश्वास से ही सहनशीलता आती है। और कहते हैं कि संतों महात्माओं की सहनशीलता से अत्याचार भी हारा है। महात्मा ईसा सूली पर चढ़कर जहां लोगों के दिलों पर छा गए, वहीं आज उन पर जुल्मों सितम करने वालों का नाम निशान भी नहीं है। सहनशीलता का जनक है विश्वास। यही विश्वास जब समर्पण बन जाता है तो पूर्ण सतगुरु को वह प्रमाण हो जाता है और हमारी यात्रा जो है वो पूर्ण होने लगती है। इसलिए हमने ये सब्र, संतोष, नम्रता, प्रेम, विशालता, सहनशीलता वाले गुणों को अपनाकर अपने जीवन में आगे बढ़ते चले जाना है। कहते हैं कि जो सतगुरु की रजा में रहता है वही महापुरुष है। जो विषम परिस्थितियों में भी निर्भय होकर जीवन जीता है, जो सिर्फ परमात्मा से डरता है। कहा भी है कि जो परमात्मा से डरता है वह किसी से नहीं डरता, और जो परमात्मा से नहीं डरता वह हर किसी से डरता है। सहनशीलता हमारे मानव जीवन का दिव्य आभूषण है। यह आभूषण सहज ही प्राप्त नहीं होता। जब पूर्ण सतगुरु इस दिव्य परमात्मा का बोध करा देता है तो सहनशीलता के दिव्य गुणों का अंकुरण हमारे दिल में होने लग जाता है। इसलिए सच्चे पातशाह हमें यही समझाते हैं कि ये दिव्य आभूषण है। सहनशीलता, विशालता, प्रेम, नम्रता, हमने ये हमारे गहने हैं। हमने इन गहनों को पहनकर हमने इन पर चलते हुए अपना जीवन भी सुखी बनाना है, औरों का भी जीवन सुखी बनाना है। हमने जब हम सुखी होंगे तो हमें सारा संसार ही सुखी नजर आएगा। हमने हर एक के साथ अच्छा व्यवहार करना है, प्यार से जीवन व्यतीत करना है, सब्र, शांति और समदृष्टि मन में रखनी है।
संगत जी, दासी से विचार करते हुए कई भूले हुए होंगे, दासी उन भूलों के लिए आप जी के चरणों से क्षमा प्रार्थी है और सभी के भले के लिए दासी सिमरन करवाएगी। सच्चा पातशाह सभी को सारे सुख बख्शे और सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है जी। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरुवचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.